हे Dosto Mai Dev Sahani और आपका स्वागत है technical dev यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, गूगल ने लाखों एंड्रॉयड यूजर को चेतावनी दी है कि अगर आप स्मार्टफोन का यूज करते हैं तो आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। दोस्तों, दरअसल हो क्या रहा है कि जो भी स्मार्टफोन यूजर है जो कि एंड्रॉयड स्मार्टफोन का यूज करते हैं, उनके फ़ोन में जो ऐप्स हैं उनकी जासूसी कर रहे हैं और ये जासूसी जो है फ़ोन में लगे कैमरा और माइक्रोफोन के जरिए की जा रही है। और गूगल ने दोस्तों इससे बचने का तरीका भी बताया है, तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना चाहिए अगर आप स्मार्टफोन यूजर हैं तो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये टेक न्यूज आपको काफ़ी अच्छी लगेगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए और बहुत ही ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एंड्रॉयड स्मार्टफोन जो आते हैं उसको गूगल कंपनी बनाती है और एंड्रॉयड स्मार्टफोन में हम जो भी ऐप्स को डाउनलोड करते हैं प्ले स्टोर से या कहीं से भी, हम जो है गूगल से भी कई बार जो है गूगल क्रोम पर जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लेते हैं। तो कई बार हम ऐसे ऐप्स को डाउनलोड कर लेते हैं जो कि हमारे लिए जो है नुकसान पहुंचाने वाले होते हैं। दोस्तों ये जो ऐप्स करते क्या है कि हमारे फ़ोन में जो कैमरा लगा रहता है और जो माइक्रोफोन लगा रहता है उनका यूज जो है चोरी छिपे जो है करते रहते हैं और हमको पता भी नहीं रहता है, हम कुछ भी जो है बोलते रहते हैं तो ये जो है उस माइक्रोफोन या उस कैमरे के थ्रू जो है रिकॉर्ड करते रहते हैं और उसमें से जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो भी हम चीज़ें बातें करते हैं, मान लीजिए कि हमने कोई पासवर्ड शेयर किया या कुछ भी हम जो है अपने कैमरे के सामने कर रहे हैं, वो सब जो है रिकॉर्ड होता रहता है। तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा जो है इसमें बढ़ता जा रहा है ऐसा मामला। और ऐसे में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसी को रोकने के लिए गूगल ने जो है android 12 में एक नया फीचर लॉन्च किया है, जिसमें कि अब जो है अगर आपके फ़ोन में कोई भी ऐप्स जो है वो अगर आपका माइक्रोफोन या कैमरे को जो है एक्सेस करने की कोशिश करेगा तो वो जो है आपको अलर्ट करेगा और आपको सूचना देगा कि आपके फ़ोन में जो है माइक्रोफोन और आपके जो है कैमरे को एक्सेस करने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ऐसा फीचर अभी तक जो है आईफोन में देखने को मिलता था, लेकिन अब जो है ये एंड्रॉयड फ़ोन में भी आपको देखने को मिलने लगेगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप एंड्रॉयड स्मार्टफोन का यूज कर रहे हैं तो आप इसको बंद कर सकते हैं कि कोई ऐप जो है आपके कैमरा और माइक्रोफोन का यूज ना कर पाए, तो इसको जो है आप विशेष प्रकार के जो है फ़ोन में सेटिंग कर कर इसको बंद कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपके स्मार्टफोन में android 12 है तभी जो है आपको ये फीचर देखने को मिलेगा। अगर आपके पास जो android 12 के नीचे का वर्जन है तो आपको ये फीचर देखने को नहीं मिलेगा। तो ये जो है अभी लेटेस्ट फीचर है जो कि गूगल ने android 12 में जोड़ा था और उसके ऊपर के सभी जो है एंड्रॉयड वर्जन में जो है ये देखने को मिलेगा। और इसमें दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा, अगर आपके फ़ोन में कोई भी ऐप्स जो है आपके स्मार्टफोन में जो कैमरा है या माइक्रोफोन है उसको एक्सेस करने का कोशिश करेगा तो फ़ोन के कॉर्नर में एक कैमरे का या जो है माइक का आपको आइकन दिखाई देगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपके फ़ोन में कोई ऐप्स जो है आपके कैमरे को या आपके माइक्रोफोन को एक्सेस करने का कोशिश कर रहा है और उसको आप जाकर सेटिंग में जो है डिसेबल कर पाएंगे। और दोस्तों मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको कभी कभी जो है आपके फ़ोन में कैमरे का आइकन और जो है माइक्रोफोन का आइकन दिखे तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई आपकी जासूसी ही कर रहा है। हो सकता है कि कई बार आपके फ़ोन में जो ऐप्स हैं वो आपके कैमरे को एक्सेस कर रहे हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम अगर आप यूज करते हैं तो उसको जो कैमरे की परमिशन देनी होती है, और तरह तरह के ऐसे फ़ोटो एडिटिंग ऐप्स रहते हैं जिसको कि हमको जो है कैमरे की परमिशन देनी होती है। तो ऐसे में दोस्तों आपको इस बात को लेकर काफ़ी टेंशन नहीं लेना है कि हमारे फ़ोन में अगर आइकन दिख गया तो हमारी कोई जासूसी कर रहा है। बस आपको जाना है सेटिंग में और देखना है कि आपने जो है कौन कौन से ऐप्स को डाउनलोड कर रखा है अपने फ़ोन में, और कोई आपको अनवांटेड ऐप लगता है तो उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। साथ ही में दोस्तों आप देखिए कि कौन कौन ऐप्स जो है कैमरे की और जो है माइक्रोफोन की परमिशन ले रखे हैं। अगर आपको उनमें से कोई ऐसे ऐप्स दिखते हैं जो कि विदाउट आपके परमिशन का जो है कैमरे और माइक्रोफोन की परमिशन ले रखे हैं तो आप उसको वहां से डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, जिसकी वजह से वो ऐप्स जो है आपके फ़ोन में माइक्रोफोन या जो है आपके कैमरे का यूज नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपका स्मार्टफोन android 12 या उसके ऊपर के वर्जन पर काम कर रहा है तो हो सकता है कि आपके स्मार्टफोन के कॉर्नर में माइक्रोफोन और कैमरे का आइकन दिख जाए, तो इसको लेकर ज़्यादा पैनिक होने की जरूरत नहीं है। इससे जो है हमेशा आपको ये नहीं सोचना है कि आपकी जासूसी हो रही है। कई बार दोस्तों हमारे फ़ोन में कई सारे ऐसे ऐप्स रहते हैं जो कि इनको यूज करने की परमिशन हमने खुद दे रखी होती है कैमरे और माइक्रोफोन की, तो वो जो है वहाँ पर कॉर्नर में जो है कैमरे का आइकन और माइक्रोफोन का आइकन दिख सकता है। तो बस आपको ऐप्स में जाकर देखना है कि आपने कोई अनवांटेड ऐप्स को कहीं और दूसरे सोर्स तो इंस्टॉल नहीं किया है, अगर इंस्टॉल किया है तो उसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों जो साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं वो बहुत सारे ऐसे अनगिनत ऐप के बारे में बताए हैं जो कि हमारे फ़ोन में चोरी छिपे डाउनलोड हो जाते हैं, इंस्टॉल हो जाते हैं, या गलती से कई बार हम उनको किसी दूसरे सोर्स से इंस्टॉल कर लेते हैं और वैसे में दोस्तों वो ऐप्स हमारे फ़ोन में लगे माइक्रोफोन और कैमरे का जो है यूज करने लगते हैं और हमको पता भी नहीं चलता है, और उसके थ्रू जो है हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है वो रिकॉर्ड करते रहते हैं, देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं। और इसी वजह से एंड्रॉयड ने जो है, गूगल ने जो है android 12 में ये बहुत ही अच्छा फीचर शामिल किया है कि अगर आपके फ़ोन में कोई भी ऐप्स अगर माइक्रोफोन या कैमरे का यूज करेगा तो आपको जो है वो आइकन के रूप में जो है नोटिस कराएगा कि आपके फ़ोन में जो ऐप्स है वो इस टाइम माइक्रोफोन या कैमरे का यूज कर रहा है, और आप जो उसको देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं और वहाँ पर सारी डिटेल्स आप देखकर उसको जो है अनइंस्टॉल कर सकते हैं या उसकी परमिशन को ब्लॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी और लेटेस्ट टेक न्यूज अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। दोस्तों मैं ऐसे ही वीडियो जो है अपने technical dev यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा दबाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।